दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप youtube channel बनाने के साथ साथ YouTube के वो सेटिंग्स जो कई भाई लोग नहीं करते हैं, जिसकी वजह से उनका जो youtube channel है वो सर्च में नहीं आता है। इसके अलावा youtube channel customization कैसे करते हैं, youtube channel बनाने से लेके YouTube वीडियो अपलोड करने तक सारी जानकारी आपको पार्ट बाय पार्ट हमारे चैनल पे आपको देखने को मिलेंगी, जिसे आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं और सीख सकते हैं। बस आपको करना यह होगा कि हमारे जो चैनल है उसे सब्सक्राइब करना होगा, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन को भी ऑल पे रखिएगा ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए करते हैं शुरू अपनी ये वीडियो। दोस्तों, कोई भी youtube channel बनाने के लिए हमें एक जीमेल आईडी की जरूरत पड़ती है। तो आपके पास ऑलरेडी एक जीमेल आईडी है तो इस पार्ट को यानी कि आगे के जो वीडियो है उसे आप स्किप करके नेक्स्ट पार्ट में जा सकते हैं, जिसमें मैं आपको youtube channel बनाने के बारे में बताऊंगा। मगर आपके पास अगर कोई जीमेल आईडी नहीं है या फिर जीमेल आईडी है भी मगर आपने पासवर्ड भूल गया है या फिर आपको आपका जीमेल आईडी या पासवर्ड नहीं मालूम है, तो इस वीडियो में तो इस पार्ट में आपको मैं एक नए जीमेल आईडी क्रिएट करना बताऊंगा, जिसके बाद हम उस जीमेल आईडी से youtube channel क्रिएट करेंगे। दोस्तों, यहाँ पर साइड में आप मेरा मोबाइल का स्क्रीन देख सकते हैं। यहाँ से जो है मैं आपको सबसे पहले जीमेल आईडी क्रिएट करना बताऊंगा। तो आप जीमेल आईडी क्रिएट करने के लिए जीमेल पे भी जा सकते हैं या फिर यूट्यूब से भी जाके आप नया जीमेल आईडी क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो है मैं यूट्यूब से ही जीमेल आईडी एक क्रिएट कर लेता हूँ और मैंने जो है youtube channel ओपन कर लिया है और यहाँ पर ऑलरेडी मेरा youtube channel है जो आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर आपको ऊपर में जो आइकॉन दिख रहा है यहाँ पर आपको क्लिक कर लेना है। आपके पास जीमेल आईडी नहीं रहेगा तो साइन इन का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, तो वहाँ पर आप क्लिक कर सकते हैं। नीचे में यहाँ पर ऐड अकाउंट का ऑप्शन है, तो यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पर जो है इस तरह से प्रोसेसिंग चालू होगा। आप जीमेल आईडी पे भी जाएंगे और वहाँ पर क्रिएट जीमेल आईडी अगर आ, का ऑप्शन मिलेगा तो वहाँ से आप जीमेल आईडी पे साइन इन के ऑप्शन पे क्लिक करके आ सकते हैं। तो यहाँ पर ऑलरेडी जो है यहाँ पर आपको यहाँ पर जीमेल आईडी और पासवर्ड पूछेगा। तो यहाँ पर मेरे को नया जीमेल आईडी बनाना है, तो यहाँ पर नीचे आपको देखने को मिलेगा कि क्रिएट अकाउंट, तो यहाँ पर जो है हम क्लिक कर देंगे और यहाँ पर दो ऑप्शन मिलेगा, फॉर माई सेल्फ और टू मैनेज माई बिजनेस। तो यहाँ पर my self for my self पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको सबसे पहले पूछेगा आपका फर्स्ट नेम और उसके बाद में आपका सर नेम। तो यहाँ पर मैं अपना फर्स्ट नेम और सर नेम जो है वो मैं दे दूंगा, ठीक है। यहाँ पर हमने जो है अपना नाम और सर नेम जो है दे दिया है। उसके बाद में नेक्स्ट पे हम क्लिक करेंगे। यहाँ पर जो है आपको डेट, मंथ और ईयर यानी कि आपका जो बर्थ डेट है वो बताएगा और जेंडर पूछेगा। तो यहाँ पर जो है हमारा डेट सारा चीज़ जो है हम फिल कर लेते हैं। जेंडर में जो है आप यहाँ सिलेक्ट कर सकते हैं, आप अगर मेल हैं तो मेल करें, फीमेल है तो फीमेल रखें। तो यहाँ पर मैंने मेल सिलेक्ट कर लिया है। उसके बाद में हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर जो है आपको पूछेगा कि आपका जो जीमेल अकाउंट है वो आप उसका जो यूज़र नेम है वो हमें सिलेक्ट करना है, ठीक है। तो जैसे कि यहाँ पर मैंने जो है अपना नाम जो है नाम पे जीमेल आईडी सर्च किया तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि ऑलरेडी टेकन, मतलब ये ऑलरेडी किसी ने लिया हुआ है। तो यहाँ पर आगे कुछ भी और एक्स्ट्रा जो है आप ऐड कर सकते हैं, कोई नंबर या फिर कुछ भी जो है ऐड कर सकते हैं। तो चलिए मैं देखता हूँ अपना जीमेल आईडी पे क्या मैं ऐड करके अपना जीमेल आईडी क्रिएट कर सकता हूँ।
तो दोस्तों यहाँ पर जीमेल आईडी जो है वो मेरा क्रिएट हो चुका है। अब बारी है यहाँ पर हमारा जीमेल आईडी का पासवर्ड बनाने की। तो दोस्तों जब भी आप youtube channel बना रहे हैं या फिर जीमेल आईडी बना रहे हैं तो हमेशा याद रखिए अपना जो जीमेल आईडी और पासवर्ड ये कभी भूलना नहीं है। तो इसे जो है आप अगर कहीं पर भी सेव करके रख सकते हैं या फिर अपने डायरी वगैरह में भी सेव कर लीजिए। अगर आपको मतलब ज़्यादा समय आप अगर जीमेल आईडी या पासवर्ड का यूज़ नहीं करते हैं तो किसी भी डायरी वगैरह में जो है सेव करके रखिए, क्योंकि बहुत सारे भाइयों को देखता हूँ मैं जीमेल आईडी उनके फ़ोन पे रहता है, क्योंकि फ़ोन जब हम खरीदते हैं, नया फ़ोन लेते हैं, कई बार क्या होता है कि मोबाइल स्टोर पे जब आप फ़ोन खरीदने जाते हैं तो आपको वो लोग जो है जीमेल आईडी बना के भी दे देते हैं, जिसका हमें पासवर्ड वगैरह पता भी नहीं रहता है, बताए भी रहते हैं, तो हम जो है सेव नहीं रखते हैं। तो हमेशा याद रखिए आपका youtube channel लॉगिन करने के लिए जब आप क्रिएट कर लेते हैं अपने चैनल तो उसे लॉगिन करने के लिए जीमेल आईडी और पासवर्ड जानना ज़रूरी है। तो इसे जो है आप सेव करके रखिए। तो चलिए सबसे पहले जो है मैं यहाँ पर अपना पासवर्ड जो है पासवर्ड क्रिएट कर लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर जो मेरा पासवर्ड है वो भी सेट हो चुका है। अब यहाँ पर सबसे नीचे में आना है, यस I am इन पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए मेरा जीमेल आईडी जो है क्रिएट हो चुका है। अब यहाँ से हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर टर्म एंड पॉलिसी आएगा जिसे हम एग्री पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पर जो है हमारा जीमेल आईडी वो क्रिएट हो चुका है। तो वापस से जो है यहाँ पर हम यूट्यूब पे रिडायरेक्ट हो चुके हैं और यहाँ पर आप देखेंगे तो देख लीजिए यहाँ पर हमारा जो जीमेल आईडी यहाँ पर, तो यहाँ पर ऊपर आइकॉन पे आप देखेंगे तो यहाँ पर एस हमारा जो नाम का पहला लेटर है वो इस तरह का, इस तरह का लोगो के टाइप में आपको देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पर जो है हमारा जीमेल आईडी पे हमने youtube channel पे लॉगिन कर लिया है। तो दोस्तों इस तरह से जो है आपने सबसे पहला स्टेप जो है, आपके पास जीमेल आईडी नहीं है तो जीमेल आईडी आप क्रिएट कर लेना है। याद रखिए जीमेल आईडी और पासवर्ड आपको सेव करके रखना है, क्योंकि इसी जीमेल आईडी और पासवर्ड से आपको अपने चैनल पे लॉगिन करना है। तो ऑलरेडी हमने जो है अपना यूट्यूब पे लॉगिन कर लिया है, अभी तक हमारा जो चैनल है वो क्रिएट हुआ नहीं है। अब स्टेप आता है हमारा चैनल क्रिएट कैसे करें। तो youtube channel पे हमने लॉगिन कर लिया है और हम जो ऊपर वाला ये जो आइकॉन है इसे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर नीचे में आप देखेंगे तो योर चैनल बोल के ऑप्शन आएगा, ठीक है। तो वहाँ पर हमको क्लिक कर लेना है और यहाँ पर आपको तो यहाँ पर जो है इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको जो है आपका प्रोफाइल फ़ोटो जो है लगा सकते हैं या फिर चैनल का जो लोगो होता है वो लगा सकते हैं। दोस्तों अभी के लिए मेरा जो कोई चैनल का लोगो वगैरह मैंने क्रिएट नहीं किया है तो उसे जो है हम स्किप कर लेते हैं। नीचे में आपको जो है नेम का ऑप्शन आएगा, यानी कि ये आपका चैनल का नेम है। चैनल का नेम जो है आप क्या रखना चाहते हैं तो वो जो है रख सकते हैं। मान लीजिए कि आप अपने नाम से ही चैनल बनाना चाहते हैं तो वो रख सकते हैं, या फिर कोई यूनिक सा नाम जो अपने चैनल के लिए आप सोच रखे हैं वो जो है आप टाइप कर सकते हैं, लिख सकते हैं, ठीक है। मैं फ़िलहाल जो है यहाँ पर अपना चैनल का नाम ही रखता हूँ और यहाँ से जो है बैक करता हूँ और उसके बाद में आता है हैंडल। ये बहुत ज़रूरी है दोस्तों, आज का टाइम में जो है आ, अपने नाम का हैंडल बनाना ज़रूरी है। तो हैंडल जो है ऑलरेडी यूट्यूब आपको सजेस्ट करेगा, आप चाहें तो इसे जो है अपने हिसाब से रख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर देखें तो हैंडल जो है काफ़ी ज़्यादा अलग दिख रहा है, मतलब बहुत ही ज़्यादा मतलब कचरे टाइप का है। तो मैं यहाँ पर अपना जो हैंडल है वो सिंपल रखना चाहता हूँ। तो यहाँ पर मैं कुछ और, अ, टेक्स्ट या फिर कुछ और नंबर जो है ऐड करके अपना हैंडल क्रिएट कर लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर मेरा जो हैंडल है वो भी रेडी हो चुका है, यानी कि यूनिक सा जो हैंडल है। जब भी हम यूट्यूब पे इस हैंडल को, यानी कि जो मेरा मैंने जो हैंडल रखा है इसे एट द रेट ऑफ करके सर्च करेंगे तो हमारा जो चैनल है वो अपेयर हो जाएगा। तो हैंडल यहाँ पर हमारा सिलेक्ट हो चुका है। अभी जो है हमने अपना चैनल का लोगो वगैरह नहीं लगाया है, जो कि नेक्स्ट पार्ट में मैं आपको लोगो और बैनर के बारे में बताऊंगा। अब दोस्तों यहाँ पर जो है आप क्रिएट चैनल पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो है आपका चैनल वो क्रिएट हो चुका है। तो यहाँ पर फिलहाल लिखा हुआ आ रहा है कि this channel does not exist. आपको जो है वापस से होम के बटन पे आ जाना है और वापस से फिर इसी वाले आइकॉन पे क्लिक करेंगे, योर चैनल के ऑप्शन पे जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख लीजिए आपका चैनल जो है वो क्रिएट हो चुका है, जिसमें आपको होम का ऑप्शन मिल जा रहा है, प्लेलिस्ट, चैनल और अबाउट, ये सारे चीज़ जो है ऑप्शन आपको देखने को मिल गए हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो है आपका चैनल क्रिएट हो चुका है और हमारा जो चैनल बनाने का पहला पार्ट का जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो चुका है, यानी कि हमारा जो चैनल है वो क्रिएट हो चुका है। इसके बाद में हमें अपने चैनल के लिए कुछ सेटिंग्स और कुछ और चीज़ें ऐड करने की ज़रूरत पड़ेगी, जैसे कि हमारा चैनल का लोगो, हमारा चैनल का बैनर, इसके अलावा हमारा चैनल सर्च में आ सके उसके लिए कुछ सेटिंग्स, कुछ टैग वगैरह जो है ऐड करना है, जो कि नेक्स्ट पार्ट में आने वाला है, जिसे आप हमारे चैनल के डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं या फिर एंड स्क्रीन में जाके इसका पार्ट टू का वीडियो आप देख सकते हैं।